हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस scricket में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल के मैच नंबर 10 की, जो कि खेले जाने वाला है बैंगलोर वर्सेस कोलकाता के बीच में। और ये जो मैच है वो खेला जाएगा बैंगलोर के ग्राउंड पे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इन टॉपिक्स पे, तो हम बात करेंगे ही करेंगे जो यहाँ पे मेंशन है, जो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए लिख रखा है, इन सारे टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस जो ड्रीम टीम है, जो अभी तक ये ड्रीम टीम है, इनमें से क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, किस तरीके से ये आपस में एक दूसरे से मिलती हुई हैं, ठीक है। ये भी ड्रीम टीम, फिर ये भी दो ड्रीम टीम, अभी तक ये पांच मैच का डेम, डेमो लिया हूँ और इन पांचों मैच में आपको एक क्रूशल की पॉइंट बताने वाला हूँ कि क्या मैचिंग है, ताकि जब भी आप जीएल की टीम बनाएं उसको जो है आप जो है कंसीडर करके चलें, उसको अपने दिमाग में रख के चलें, ठीक है। बाकी अगर हम बात करेंगे बेंगलुरु की, तो सबसे पहले अगर हम फिक्स प्लेयर की बात करें तो फॉफ, और अगर बैंगलोर <clears throat> chase करती है तो सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी अगर कोई प्लेयर है, कोई खिलाड़ी है, तो वो हो जाता है आपका विराट कोहली, ठीक है। इसमें सबसे ज्यादा की प्लेयर आपके ग्लेन मैक्सवेल, ठीक है, अल्जारी जोसेफ, सिराज, ये सारे के सारे क्या हैं, की प्लेयर्स हैं अगर आप बात करेंगे बैंगलोर की तरफ से। वहीं अगर हम कलकत्ता की बात करें तो, तो <clears throat> Andre Russell, Rinku Singh, Mitchell Starc, ठीक है, और जो है हर्षल हर्षित राणा। और अगर ऊपर टॉप ऑर्डर की बात करें हम तो यहाँ पे वेंकटेश अय्यर और नीतीश राणा, ये सारे मिलके जो है एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट चीज़ें प्रदान करते हैं कोलकाता की बैटिंग ऑर्डर और बॉलिंग ऑर्डर में। तो हम इस वीडियो में सब कुछ कवर करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये जो टॉपिक्स हैं लिखे हुए, जैसे कि pitch report, head to head, possible playing eleven, player stats, player battle और कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन बनने वाला है ये, प्लस दोनों टीम के फिक्स और ट्रम्प प्लेयर कौन कौन से होने वाले हैं वो, साथ ही साथ किस तरीके से आप सिलेक्शन परसेंटेज का यूज करके अपनी टीम बनाएंगे, ये सारी चीजें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो है इस वीडियो का, इस मैच का पार्ट वन है, पार्ट टू एनालिसिस होगी, पूरी की पूरी एनालिसिस बेस्ड जो है पार्ट टू का वीडियो मैं कल सुबह अपलोड कर दूंगा, तो वो वीडियो भी मिस आउट मत करिएगा। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगली वीडियो के लिए, क्योंकि सारे स्टैट्स, सारे ज्ञान जो है इस वीडियो में मैं प्रोवाइड करने वाला हूं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और इस आ, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाइए उसको ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के जो है नीचे आपको मोर का यहाँ पे बटन दिख रहा होगा, मोर के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिखेगा, टेलीग्राम के लिंक पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे ज्वाइन का बटन होगा, सिंपली जाके ज्वाइन हो सकते हैं। उससे फायदा क्या है, फायदा ये है कि ये जो पीडीएफ है मैं वहां पे अपलोड करता हूं, साथ ही साथ पांच जीएल की टीम, हर रोज पांच जीएल की टीम आपको वहां पे पोस्ट करता हूं। उसके बाद भी अगर अगर हमारे पास टाइम बचता है तो भी मैं आपको बताता हूं कि ये वाली गलती मत करिएगा, इस वाले प्लेयर के साथ इस बॉलर को मत लीजिएगा। ये सारा कुछ मैं जो है टेलीग्राम चैनल पे डिस्कस करता हूं, तो जाइए उसको फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे मैं पिच रिपोर्ट, पिच की कंडीशन, पिच का बाउंस, पिच की डिग्री, कौन कौन से प्लेयर आज के की प्लेयर हो सकते हैं, वो सब कुछ डिस्कस करता हूं, ठीक है। तो जाइए उसको भाई ज्वाइन कर लीजिए। और आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले चीज को समझने की कोशिश करते हैं कि एम चिन्नास्वामी स्टेडियम का जो है <clears throat> कैसा स्टैट्स है और किसको जो है सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलता है अगर आप बात करेंगे <clears throat> बैट्समैनों की या बॉलरों की। तो, तो सबसे पहले अभी तक यहाँ पे दो सौ छप्पन मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से उनहत्तर मैच जो है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है और पचासी मैच जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती हुई है। वहीं स्कोर स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो डेढ़ सौ से नीचे रन अड़तालीस बार बना हुआ है, ठीक है, यानी डेढ़ सौ से नीचे रन केवल अड़तालीस बार बना हुआ है। इस टोटल भाग का इस टोटल भाग का लगभग थर्टी परसेंट, ठीक है, लगभग थर्टी टू या थर्टी थ्री परसेंट जो है, तैंतीस परसेंट जो है एक सौ पचास के नीचे स्कोर बना हुआ है। वहीं अगर हम बात करेंगे एक सौ पचास से एक सौ उनसठ के बीच, उनहत्तर के बीच में तो पैंतीस बार रन बना हुआ है। एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में इकतीस बार और एक सौ नब्बे से ऊपर बयालीस बार रन बन चुका है, ठीक है, यानी लगभग तीस परसेंट टाइम जो है एक सौ नब्बे से ऊपर रन बनता है, ठीक है। तो किस पिच पे वहां पे मैच हो रहा है और किस पिच पे कितना रन बन रहा है, ये सारा चीज जो है मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे जाके पोस्ट कर दूंगा। तो जाइए टेलीग्राम चैनल भाई फटाफट ज्वाइन हो जाइए। एवरेज स्कोर की बात करें हम तो एक सौ साठ से एक सौ अस्सी रन रहता है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो दो सौ तिरसठ रन है। लोवेस्ट स्कोर की बात करें हम तो बयासी रन दस विकेट के नुकसान पे है। तो ये रहा चिन्नास्वामी का स्टैट्स। अब हम बात करते हैं चिन्नास्वामी के कुछ रिसेंट मैचेस की जो आईपीएल के मैच वहां पे खेले गए हैं। तो इसमें से आप एक एक पैटर्न आपको मिलेगा, एक तरीके का जो है आप देखेंगे कि यहां पे सारे ही मैच लगभग ये चारों के चारों मैच देखिए। सबसे पहली चीज कि ये हाई स्कोरिंग मैच है, एक सौ सत्तर से ऊपर टारगेट हर एक में है। यहां भी एक सौ सत्तर से ऊपर टारगेट है, यहां भी एक सौ सत्तर से ऊपर टारगेट है, यहां भी एक सौ सत्तर से ऊपर टारगेट है और यहां भी जो है एक सौ सत्तर से ऊपर टारगेट है। सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि लगभग सब में इन चारों मैच में दो बार रन चेज हुआ है, दो बार जो है चेज नहीं हुआ, लेकिन लगभग इतना स्कोर बनने के बाद दूसरी जो टीम होती है नॉर्मली ये देखा जाता है कि वो जो है भरास्टिक बोल देती है कि वो जो है दस, एक सौ दस रन पे ऑल आउट हो जाएगी, एक सौ चालीस रन पे ऑल आउट हो जाएगी, एक सौ तीस रन पे ऑल आउट हो जाएगी, दो सौ रन का पीछा करते हुए टीम। लेकिन इसमें से किसी भी मैच में आपको ये चीज दिखने को नहीं मिलेगी। यहां पे एक सौ छिहत्तर रन बना, उसको जो है आरसीबी ने चेज कर दिया, एक सौ अंठावन रन छह विकेट, एक सौ अठहत्तर रन छह विकेट के नुकसान पे। पहली चीज यहाँ पे भी पेसर को आठ विकेट मिला हुआ है और स्पिनर को चार विकेट मिला हुआ है, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। आरसीबी का यहाँ पे एक रन बनाई पांच विकेट के नुकसान पे, जीटी ने उसको चेस कर दिया एक रन बनाया चार ही विकेट के नुकसान पे। पेसर को यहाँ पे छह विकेट और स्पिनर को यहाँ पे तीन विकेट मिला हुआ है। वहीं देखिए केकेआर 200 रन बनाई, 200 रन का चेस करते हुए आरसीबी ने 179 रन बनाए एट विकेट के नुकसान पे। विकेट गिर रहा है, सेकेंड इनिंग में विकेट गिरा हुआ है, ठीक है, और पेसर को मिला हुआ है पांच विकेट और स्पिनर को मिला हुआ है सात विकेट। तो किस पिच पे मैच हो रहा है ये भी डिपेंड करता है, क्योंकि वहां पे जो है स्पिनर को जो है ज्यादा मदद मिलेगी उस पिच पे कि नहीं मिलेगी, ठीक है। ये सारा कुछ मैं टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देता हूं भाई, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होना बिल्कुल मत भूलिएगा। आरसीबी की अगर हम बात करें तो आरसीबी का 189 पे नौ विकेट था, ठीक है, और उसको आरआर जो है चेज नहीं कर पाई, 182 रन बनाई है, लेकिन लेकिन देखिए 189 और 182 महज सात रन का डिफरेंस है, छह विकेट गिरा हुआ है और इतना बड़ा टोटल जो है कितनी आसानी से लोग वहां तक पहुंच रहे हैं, उस टोटल तक पहुंच रहे हैं। सबसे बड़ी बात कि यहां पे बड़ा टोटल बनता है और बड़े टोटल का जो है चेज होता है, यानी यहां पे बॉलरों को थोड़ा कम मदद मिलता है और बैट्समैनों के लिए बहुत ही जो है पाटा विकेट है, बहुत ही अच्छी विकेट है। बात करें पेसर की तो यहाँ पे 28 विकेट गिरा हुआ है इन चार मैचेस में, और वहीं स्पिनर की अगर हम बात करें तो 16 विकेट गिरा हुआ है, 28 और 16 बहुत कम विकेट है भाई अगर चार मैचेस की बात करें, क्योंकि हर एक इनिंग में 20 विकेट होता है। चार मैच में 80 विकेट है और 80 में से केवल 28 विकेट किसको मिला हुआ है, किसको मिला हुआ है, पेसर को मिला हुआ है। स्पिनर को कितना विकेट मिला हुआ है, 16 विकेट। टोटल को अगर दोनों को मिलाएंगे आप, ठीक है, तो हो गया 28 और 16 जो है 44, यानी 44, 44 विकेट ही गिरा हुआ है 80 विकेट में से, ठीक है। यानी आप समझ सकते हैं कि बॉलरों को यहाँ पे कितनी मदद मिलती है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि किस टाइप के बॉलरों को यहाँ पे मदद मिलती है। तो सबसे पहले यहाँ पे लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को फर्स्ट इनिंग में 80 विकेट मिला हुआ है, 72 विकेट, बहत्तर विकेट जो है सेकेंड इनिंग में मिला हुआ है। लेफ्ट आर्म स्पिनर की बात करें तो उनतालीस जो है विकेट, उनतालीस विकेट जो है फर्स्ट इनिंग में और सैंतालीस विकेट जो है आपके सेकेंड इनिंग में मिला हुआ है। वहीं राइट आर्म फास्ट बॉलर की बात करें तो दो सौ अंठावन रन है, अंठावन विकेट है फर्स्ट इनिंग में और एक सौ उनतीस विकेट है सेकेंड इनिंग में। राइट आर्म स्पिनर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में एक सौ एक विकेट और सेकेंड इनिंग में भाई एक सौ तीन विकेट है, ठीक है। यानी इस तरीके का कुल विकेट गिरता है, इस तरीके के गेंदबाजों को यहाँ पे विकेट मिलता है। तो सबसे अगर मोस्ट इफेक्टिव अगर गेंदबाजों की अगर बात करें आप, ठीक है, मोस्ट इफेक्टिव का मतलब सबसे ज्यादा जो है भाई विकेट लेने वाला गेंदबाज, तो उसमें आते हैं लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर राइट आर्म फास्ट बॉलर और जो है राइट आर्म स्पिनर, ठीक है, यानी राइट आर्म कुछ भी हो, फास्ट हो, स्पिनर हो, उसको लेना है और लेफ्ट आर्म जो है फास्टर गेंदबाज को अपनी टीम में लेके चलना है। एनालिसिस वाला पार्ट मैं फिर से बोल रहा हूं कि इस वीडियो का एनालिसिस वाला पार्ट मैं कल सुबह अपलोड करूंगा, ठीक है, तो उसको आप जो है मिस आउट करना बिल, मतलब देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करने पड़ेगा, बेल आइकन दबाना पड़ेगा, ताकि जब भी मैं जो है वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इन दोनों बीच, इन टीमों के बीच में खेले गए मैचेस की। तो 32 मैच खेला गया है, जिसमें से कलकत्ता जो है 18 बार जीती है और 14 बार जो है आरसीबी जीती हुई है। आरसीबी अपना पहला मैच जो है हार गई थी, दूसरा मैच जीत के आ रही है। वहीं कलकत्ता जो है अपना पहला ही मैच जीती थी, उसमें विस्फोटक बल्लेबाजी किए थे केकेआर। अगर इधर हम बात करें बैंगलोर की तरफ से, तो उसमें run chase master the Virat Kohli ने एक तगड़ी पारी खेली थी और वहां पे जो है रन को चेज किया था। अब हम बात कर लेते हैं प्रोबेबल प्लेइंग 11 की, ताकि आपको जो है एक क्लियर ऑफ थॉट मिले, एक क्लियर ऑफ आइडिया मिले किस तरीके से किस किन प्लेयर को अपनी टीम में रखना है, ठीक है। और यहीं पे हम बात कर लेंगे कि कौन सा ऐसा प्लेयर है जो ट्रम्प प्लेयर है और कौन सा ऐसा प्लेयर है जो फिक्स प्लेयर है। तो आइए देख लेते हैं प्रोबेबल प्लेइंग 11, ठीक है, जो संभावित टीम है कल के मैच के लिए, तो वो है Faf du Plessis, Virat Kohli, Cameron Green, ठीक है, रजत पाटीदार, मैक्सवेल, अनुज, दिनेश लैमरोर, अल्जारी जोसेफ और मोहम्मद सिराज, मयंक डागर। तो ये प्रॉबेबल प्लेइंग 11 होने वाली है बैंगलोर की तरफ से। बात कर लेता हूं कौन सा ऐसा प्लेयर होगा जो ट्रम्प प्लेयर हो सकता है यहाँ पे। तो सबसे ज्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई बनता है यहाँ पे ट्रम्प प्लेयर, तो वो हो जाते हैं अनुज रावत, ठीक है, ये आपके ट्रम्प प्लेयर कल के मैच के लिए होंगे। रजत पाटीदार कई मैच से चले नहीं हैं, ठीक है, कैमरून ग्रीन जो है कई मैच से चले नहीं हैं, तो इन दोनों में से आपको किसी एक को लेके चलना है और ये होने वाले हैं आपके ट्रम्प प्लेयर कल के मैच के लिए, ठीक है। फिक्स प्लेयरों की बात करूं तो अगर सेकेंड इनिंग में बैंगलोर खेल रही है तो आपको the run machine Virat Kohli को लेके चलना है, लेके चलना है। कैप्टन और वाइस कैप्टन में से कोई एक चीज आपको बना के भी चलना है। अगर पांच टीम लगा रहे हैं तो तीन टीम में तो एटलीस्ट आप लेके चलिए, ठीक है। फॉफ डुप्लेसिस की अगर हम बात करें तो ये भी आपके फिक्स प्लेयर है, ये भी आपके क्या है, फिक्स प्लेयर है। यहां से मैक्सवेल आपके फिक्स प्लेयर हो गए, यहां से नीचे से आपके अल्जारी जोसेफ फिक्स प्लेयर हो गए और जो है यहाँ पे मयंक डागर यहाँ के फिक्स प्लेयर हो गए। क्योंकि मयंक डागर का सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा कम है, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस अच्छी है, ठीक है। एज अ डोमेस्टिक कैरियर में मैं देखा हूं इनको बहुत ही अच्छा खेलते हैं, ठीक है, तो मैं इसलिए बोल रहा हूं आपको कि इनकी परफॉर्मेंस अच्छी है, ठीक है। अगर fix player, number of fix player की बात करें तो एक प्लेयर हो गया, दो प्लेयर हो गया, ठीक है, इधर तीन प्लेयर हो गया, चार प्लेयर हो गया और ये पांच प्लेयर। तो पांच प्लेयर में से आपको चार ही प्लेयर लेना है, ठीक है, पांच प्लेयर में से चार प्लेयर लेना है, ठीक। तो वो कौन से ऐसे चार प्लेयर होंगे, उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, स्टैट्स देखना पड़ेगा, ठीक है। और वो स्टैट्स डिफाइन कर देगा, बता देगा आपको कि भैया इन चार प्लेयर को लेके चलिए और इन चार प्लेयर को जो है आप दो प्लेयर को ड्रॉप कर दीजिएगा इस टीम से, जो फिक्स प्लेयर के खिलाड़ी हैं उनकी मैं बात कर रहा हूं। तो बात कर लेते हैं स्टार्टिंग ओवर में कौन फेंकने आता है। तो मोहम्मद सिराज पहला और तीसरा ओवर फेंकते हैं और इनकी पॉसिबिलिटी हो जाती है कि ये यहाँ पे एक विकेट एटलीस्ट ले लें। यश दयाल बहुत ही अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, दो चार छह ओवर फेंकते हैं, दूसरा चौथा और छठा, तो पॉसिबिलिटी इनकी भी बहुत ज्यादा हो जाती है विकेट लेने की। लेकिन बात यह है कि इनको लोग बहुत आराम से खेल दे रहे हैं। लास्ट मैच में ये चीज देखा गया था, लास्ट मैच में भयंकर लाइन लाइन और लेंथ पे ये बॉल कर रहे थे, लेकिन इनको जो है <clears throat> विकेट नहीं मिला, ठीक है, विकेट नहीं मिल रहा था, ठीक, लेकिन लाइन और लेंथ बहुत ही गजब थी, ठीक है। तो अगले मैच में चांस बनता है इनका विकेट लेने का। अल्जारी जोसेफ केवल पांचवा ओवर करते हैं, लेकिन ये लास्ट के ओवर में विकेट लेते हैं, ठीक है। बात करें डेथ ओवर की तो सिराज फेंकते हैं डेथ ओवर, अल्जारी और यश दयाल। सिराज आते हैं भैया सोलहवां और उन्नीसवां ओवर लेके, यश अल्जारी जोसेफ आते हैं सत्रहवां और बीसवां ओवर लेके, और यश दयाल आते हैं आपके अठारहवां ओवर लेके। तो इन तीनों में सबसे ज्यादा अगर विकेट लेने की चांसेस किसी का बनता है तो मुझे लगता है कि वो अल्जारी जोसेफ होते हैं, क्योंकि इनके पास एक एक्स्ट्रा पेस है, इनके पास एक एक्स्ट्रा बाउंस है, ताकि जो है वहां पे लोग छकें और विकेट ले सकते हैं। बात कर लेते हैं हम बैट्समैनों की, तो चौरासी परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, देखिए चौरासी परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है। फॉफ डुप्लेसिस का दो रन बनाया था लास्ट मैच में, मैंने बोला था कि इनको नहीं लेके चलना है आपको, ठीक है। वेन्यू पे देखिए छप्पन का एवरेज है, हेड टू हेड में छत्तीस का है। अगर अगर ये टीम पहले बल्लेबाजी करी, फर्स्ट बल्लेबाजी, तो आप जो है विराट कोहली को ड्रॉप करके आप फॉफ को लीजिएगा, ठीक है। लेकिन सेकेंड इनिंग में अगर करी तो या तो आप दोनों को लीजिए या तो जो है आप फॉफ को ड्रॉप करके ले लीजिएगा। विराट कोहली के स्टैट्स के बारे में बताना मैं जरूरी नहीं समझता, क्योंकि ये ऑल ओवर ग्रेट प्लेयर है, ठीक है, और ये इनसे मैं दिल से जुड़ा हुआ हूं, ठीक। बहुत ही तगड़ा प्लेयर है, बहुत डेडिकेटेड डेडिकेशन है इसके पास में, ठीक है, जिस तरीके का ये ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेलता है। बात करूं मैं कैमरन ग्रीन की, तो लास्ट मैच में इनको एक भी विकेट नहीं, ठीक है, यहाँ पे तीन रन बनाया था, उसके पहले दो विकेट, अठारह रन, ठीक, चौहत्तर परसेंट सिलेक्शन रेशियो है। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तो आप जो है इनको हमेशा मैं बोल रहा हूं कि ऑलराउंडर सेक्शन से कैमरन ग्रीन और मैक्सवेल में से आपको किसी एक को ही लेना है, किसी एक को लेके चलना है। रजत पाटीदार लास्ट के दोनों के दोनों मैच में भाई ये फ्लॉप है, ठीक है, सिलेक्शन परसेंटेज नौ परसेंट है, तो इनको या तो ड्रॉप कर दीजिए आप, सफा इनको ड्रॉप कर दीजिए, या फिर अगर ले रहे हैं ना, ले रहे हैं तो कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाइए, क्योंकि इस टाइप के प्लेयर जिस दिन चलते हैं, जो लगातार फॉर्म में नहीं है, जिस दिन चलेंगे ना उस दिन सत्तर अस्सी का लगातार जबरदस्त टोटल फेंकेंगे आपको। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन बना के चलिए, रिस्की होगा लेकिन चल गए तो भाई वारे नहीं आ रहे, ठीक है। सिलेक्शन परसेंटेज की अगर मैक्सवेल की बात करें तो चौरानवे परसेंट है। लास्ट के मैच में दो रन बनाए, तीन रन बनाया था, लेकिन दो विकेट भी लिया था। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, तो मैक्सवेल आपकी टीम में होने चाहिए। अनुज रावत भाई साहब, ये प्लेयर बहुत ही पोटेंशियल है इसके अंदर, बहुत ही भरा पड़ा है ये क्रिकेट के लिए। तो मैं, मुझे मेरा मानना है कि अगर आप जो है, अगर आप <clears throat> विकेट कीपर सेक्शन की अगर आप बात करें, ठीक है, विकेट कीपर सेक्शन की, तो मैं अनुज रावत के साथ जो है जाना थोड़ा सा ज्यादा प्रेफर करने वाला हूं अगर कंपेरेटिवली के आप जो है दूसरे टीम की बात करेंगे तो। बात करते हैं दिनेश कार्तिक की, तो लास्ट मैच में भी 28 रन मारे थे, उसके पहले भी 38 रन मारे थे, और जब भी ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आता है ना भैया, ये पागल हो जाता है इंसान। इस मैच में भी मुझे लगता है कि आगे जो है अगले मैच में मारेगा, ठीक है। वेन्यू पे 17 का एवरेज है, हेड टू हेड में 28 का एवरेज है, तो जीएल की टीम में मैं इनको मतलब दो टीम में तो एटलीस्ट रखूंगा अपने, ठीक है। लोमरोर की बात करें तो 17 रन बना था लास्ट मैच में, क्योंकि इनका ऑर्डर इतना नीचे है कि ये यहाँ पे कुछ कर नहीं पाएंगे ज्यादातर, ठीक है। लेकिन अगर इनको किसी दिन ऊपर ट्राई किया गया तो बहुत ज्यादा और बहुत परफेक्ट इनिंग खेलेंगे। लेकिन बात यह है आरसीबी की कि यहां पे कोई ऊपर चांस ही नहीं है भेजने का, क्योंकि ऊपर जो देख रहे हैं ऊपर लाइन से ही बल्लेबाज भरे पड़े हैं, इसलिए लामरोर को जो है आप नहीं लीजिएगा अपनी रणनीति के हिसाब से। रणनीति वाला जो वीडियो है वो कल सुबह आएगा, तो मैं बता दूंगा कि किस रणनीति में आपको जो है लमरोर को लेना है और लमरोर को ड्रॉप करके चलना है। अल्जारी जोसेफ की बात करें तो लास्ट मैच में एक विकेट मिला हुआ है, 16% सिलेक्शन रेशियो है, इनको मैं अपनी टीम में लेके चलने वाला हूं। सिराज को इस बार मैं अपनी टीम से ड्रॉप करके चलूंगा। मयंक डागर को लास्ट मैच में एक भी विकेट नहीं, उसके पहले भी एक भी विकेट नहीं। इस मैच में मेरा मतलब पता नहीं क्या है, ठीक है, गट फीलिंग है कि Mayank Dagar as a trump player हमारे लिए कुछ करेंगे। यश दयाल की हम बात करें तो 17% सिलेक्शन रेशियो है, एक विकेट मिला था इस लास्ट के मैच में। इस मैच में प्रॉबल चांस है कि इनको विकेट मिले, क्योंकि जिस तरीके के लाइन और लेंथ के साथ ये गेंदबाजी करते हैं वो भाई हैट्स ऑफ है। फिलिप सॉल्ट और सुनील नारायण में से आपको जो है भैया फिलिप सॉल्ट को लेके चलिएगा विकेट कीपर में, ठीक है, ये आपके जो है फिक्स प्लेयर होने वाले हैं। और मैं बात करूं फिक्स प्लेयर की तो यहां से आपके श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा, आंद्रे रसल, रिंकू सिंह और जो है मिचेल स्टार्क को दुनिया भर के लोग लेंगे, ठीक है, हम भी लेंगे क्योंकि लास्ट मैच में ये जो अच्छे से परफॉर्म नहीं किए थे। यानी टोटल अगर आप बात करेंगे आप तो एक दो एक प्लेयर फिक्स प्लेयर हो गया, दो प्लेयर, तीन प्लेयर, चार प्लेयर, पांच प्लेयर, छह प्लेयर, टोटल छह प्लेयर हैं केकेआर में जो फिक्स प्लेयर हैं, यानी इनमें से अपने को भी चार ही प्लेयर लेना है, ठीक है। इनमें से चार ही प्लेयर लेना तो वो कौन से प्लेयर होंगे उसके लिए आपको वीडियो भाई देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगी, इतना मैं बता दे रहा हूं। लास्ट तक देखिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा, और अगर आपने ये वीडियो देखा ना, डेफिनेटली मैं बता दे रहा हूं कि आपको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। स्टार्टिंग ओवर की अगर हम बात करें तो मिचेल स्टार्क पहला और तीसरा ओवर फेंकते हैं, हर्षित राणा दू, दूसरा, चौथा और छठा ओवर फेंकते हैं, और चक्रवर्ती भाई पांचवा ओवर फेंकता है, ठीक है। तो चक्रवर्ती को इस throughout the tournament wicket नहीं मिल रहे हैं। अगर हम बात करेंगे डेथ ओवर की तो मिचेल स्टार्क, आंद्रे रसल, चक्रवर्ती और हर्षित राणा मिलके जो है आपके डेथ ओवर फेंकते हैं। बात कर लेते हैं आपके फिलिप सॉल्ट की, तो Philip Salt 85% selection ratio है इनका। लास्ट मैच में चौवन रन मारा था, उसके पहले 30 रन मारा था, ठीक है। दुनिया भर के लोग लिए हैं, भर भर के। हम इस बार जो है इनको ड्रॉप करके चलेंगे, देखते हैं क्या होता है, ठीक है। डेफिनेटली मैं ड्रॉप करके चलने वाला हूं। सुनील नारायण को एज अ ओपनर तो नहीं ले सकता, लेकिन एज अ जो है बॉलर इनको अपनी टीम में मैं रख सकता हूं, क्योंकि ये बॉलिंग में दो से तीन विकेट निकाल के देते हैं और ओपनिंग करने आ रहे हैं तो हो सकता है कि जो है ये बम फोड़ दें किसी दिन, ठीक है। और कल की पिच पटाखा होगी तो डेफिनेटली बम फोड़ने वाला है। वेंकटेश अय्यर लास्ट के मैच में सात रन, उसके पहले सत्ताईस रन। हेड टू हेड की बात करें तो अट्ठाईस का एवरेज है, वेन्यू पे इकतीस का एवरेज है, खेले बड़े पड़े यहीं से हैं, ठीक है। तो आप जो है इनको अपने जो है टीम में रख सकते हैं। श्रेयस अय्यर लास्ट मैच में जीरो रन पहली गेंद में आउट हो गए थे, ठीक है। वेन्यू पे 25 का एवरेज है, हेड टू हेड में 24 का एवरेज है, सिलेक्शन परसेंटेज चौवन का है, तो जीएल की टीम में ये भी आपके लिए एक प्रबल दावेदार बन सकते हैं। नीतीश राणा पता नहीं क्या है इस प्लेयर में, साला कभी भी आउट हो जाता है, ठीक है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो नौ दो विकेट लिया था, पांच रन एक विकेट है, आठ रन जीरो विकेट है, जीरो रन तीन विकेट है, लगातार फ्लॉप चल रहे हैं। तेरह परसेंट सिलेक्शन रेशियो है। हेड टू हेड की बात करें तो तेईस सत्ताईस का एवरेज है, वेन्यू पे तीस का एवरेज है। जीएल में इस बार मेरी टीम में नहीं होंगे, और अगर होंगे किसी सरकमस्टांसेस में अगर मैं इनको लेता हूं तो इनको कैप्टन भी बनाऊंगा और वाइस कैप्टन भी बनाऊंगा। मेरा मानना भैया यही होता है, या तो आर या तो पार, ठीक है। तो अगर हम बात करें मनदीप सिंह की, तो मनदीप सिंह को मैं कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलूंगा, क्योंकि वहां पे जो विकेट है वो बहुत पटाखा विकेट है, और लास्ट तक अगर पंद्रह ओवर तक मामला गया तो मनदीप सिंह जो है बैटिंग करने नहीं आएंगे, वहां आएंगे रिंकू आएंगे, वहां आएंगे रसल, ठीक है। तो रिंकू अपने टीम में होंगे, ठीक। रसल द मसल भी अपनी टीम में होने वाले हैं कल के मैच के लिए। यहां से मिचेल स्टार्क, ठीक है, को अपनी टीम में अगर आपको रखना है तो रखिएगा, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है, कि किस प्लेयर को रखना है, क्योंकि पिच कैसी दिख रही है, पिच के अकॉर्डिंग हम जो है बॉलर्स का सिलेक्शन करना शुरू करेंगे कल के मैच के लिए। चक्रवर्ती को आप जो है ड्रॉप करके कल के मैच के लिए चल सकते हैं। Harshit Rana is a good option, अड़तीस परसेंट सिलेक्शन रेशियो है। रिसेंट फॉर्म जो है दो आ, दो विकेट और पांच विकेट है, तीन विकेट और पांच विकेट है। मैं इनको अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर सुयश शर्मा, देखिए इधर देखिए, इधर बहुत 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 विकेट है भाई, और यहाँ पे लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला है। इस मैच में जीएल की टीम में ये होने वाले हैं मेरे, ठीक है। तो इस तरीके से ये एनालिसिस है मेरा। सबसे सबसे बड़ी चीज, अब हम बात, बात कर लेते हैं थोड़ा प्लेयर बैटल की कि किसको कौन आउट करता है, ताकि जो है थोड़ा आपको और अच्छे से सारी चीजें क्लियर हो जाएं, ठीक है। उसके बाद करेंगे हम वो पैटर्न की कि क्या है वो पैटर्न, है ना, जिस जिसके लिए आप भी बेचैन हैं, मैं भी देख के बहुत हैरान रह गया। बात कर लेते हैं फॉफ की। तो फॉफ सुनील नारायण, फॉफ को सुनील नारायण ने चौदह चौदह मैच में दो बार आउट किया है। सुयश शर्मा को एक सुयश शर्मा ने एक मैच में एक बार आउट किया है। आंद्र रसल ने सात मैच में दो बार आउट किया है। और आंद्र रसल ने यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ठीक है, टी ट्वेंटी करियर में तीन मैच में दो बार आउट किया है, तो ये टी ट्वेंटी कैरियर का है। विराट कोहली की अगर हम बात करें तो आंद्र रसल दस मैच में दो बार, नारायण ने पंद्रह मैच में चार बार, तो कोई मतलब नहीं है प्लेयर बैटल देखने का विराट कोहली का, इज द फैंटास्टिक बैट्समैन, ठीक है, वो किसी के खिलाफ कभी भी मार सकता है। रजत पाटीदार सुयश शर्मा के इकलौते शिकार हैं, एक मैच में एक विकेट, ठीक है। और इधर ग्लेन मैक्सवेल, सुनील नारायण सत्रह मैच में चार विकेट लिया है, ग्लेन चार बार आउट किया है। चक्रवर्ती ने पांच मैच में तीन बार आउट किया हुआ है, तो मैक्सवेल के चलने के चांसेस थोड़े से कम नजर आ रहे हैं एज अ बैट्समैन, ठीक है। लैमरोड की बात करें तो चक्रवर्ती एक इनिंग में एक बार, ठीक, वहीं अनुज रावत को चक्रवर्ती ने एक इनिंग में एक बार आउट किया और सोयस ने जो है एक इनिंग में एक बार आउट किया। अब बात कर लेते हैं कलकत्ता के प्लेयर बैटल की। तो फिलिप सॉल्ट चार मैच में ग्लेन मैक्सवेल ने दो बार आउट किया हुआ इनको। श्रेयस अय्यर ने श्रेयस अय्यर को जो है सिराज ने आठ मैच में दो बार, सुनील नारायण को अल्जारी जोसेफ ने चार मैच में दो बार और सिराज ने चार मैच में दो बार आउट किया हुआ है। रसल को सिराज ने छह मैच में दो बार और जोसेफ ने नौ मैच में दो बार आउट किया है। तो ये रहा ओवरऑल प्लेयर बैटल। अब हम बात कर लेते हैं जिसके लिए मुझे लगा कि मुझे ये चीज आपको बतानी चाहिए, ठीक है। ये पूरे ही उसमें अगर हम बात कर लेते हैं कल वाला जो मैच है, ठीक है, क्लासन और ये मैच है, आपको मैं कंफर्म कर दूं कि सनराइजर्स और एमआई के बीच का मैच है, जिसमें से 277 रन बने हुए थे, ठीक, 277। यहां से ट्रम्प प्लेयर देखिए कितने हैं, शर्मा, ठीक है, अभिषेक शर्मा कोई नहीं लेके जा रहा था, आपका भाई ले गया था। उदानकट कोई नहीं लेके जा रहा था, मैं लेके गया था, ठीक है।
टिम डेविड, इनको भी कोई नहीं लेके जा रहा था, हम लेके गए थे, ठीक है। दीर, इनको भी कोई नहीं लेके जा रहा था, इनका भी सिलेक्शन परसेंटेज कितना है, दो परसेंट के अराउंड है, और ये मेरी टीम में नहीं थे। इकलौते एक प्लेयर ये और दूसरे प्लेयर पैट कमिंग्स हमारी टीम में नहीं थे, नहीं तो हमारा वाइस कैप्टन भी जो है आ, कौन था, अभिषेक शर्मा था कल के मैच के लिए, ठीक है। हमारा दस प्ले, नौ प्लेयर जो है ड्रीम टीम में आए हैं विथ वाइस कैप्टन के साथ। हमने जो कैप्टन है वो ट्रेविस हेड को बना रखा था, तो it is not a bad idea, but dream team में आना है, नंबर वन आना है तो सटीक टीम बननी चाहिए, ठीक है। हो सकता है कल का लक ही हमारा खराब हो, बट जो चीज मैं आपको समझाने वाला हूं, यहां पे तीन प्लेयर आपको दिख जाएंगे जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या है, थर्टी परसेंट से कम है, ठीक है। तीन प्लेयर आपको दिख गए। यहां पे आप देखिए इस वाले जोन में अनुज रावत ये भी थर्टी परसेंट से नीचे वाले हैं, जे शर्मा ये भी थर्टी परसेंट से नीचे वाले हैं, प्रबुद्ध सिमरन ये भी थर्टी परसेंट से नीचे वाले हैं, बरार ये भी थर्टी परसेंट से नीचे वाले हैं, यानी टोटल यहां से चार प्लेयर दिख गए आपको। उसके पहले और चलते हैं, ठीक है। यहां पे आप देखिए वर्मा, उमरजाई ये आपके थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर थे, उमेश यादव यहाँ पे थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर थे, ठीक है। और मोहित शर्मा यहाँ पे थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर थे। तो टोटल अगर हम बात करें, और साई सुदर्शन भी क्या है, थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर हैं, यानी टोटल इस टीम से भी कितने प्लेयर मिल गए आपको, चार प्लेयर मिल गए, ठीक है। अब हम और बात कर लेते हैं, देखिए इस प्लेयर इस इस ड्रीम टीम से आपको डेविड मिलर, साई सुदर्शन ये थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर हैं, ठीक है। और यहां से आपको देश पांडे ये भी थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर थे, ठीक है। फिर ये मुस्तफिजुर रहमान ये भी आपके थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर थे, यानी यहां से भी आपको कितने प्लेयर मिल गए, तीन प्लेयर मिल गए जिनका सिलेक्शन रेशियो क्या था, थर्टी परसेंट से नीचे था। उसके बाद और हम बात कर लेते हैं एक और टीम की, ठीक है। तो यहाँ पे आ, नहीं नहीं ये तो वही टीम है, लास्ट वाली टीम है, यानी ये जो डेमो टीमें हैं जिनमें से आपको मैंने बताया कि हर एक टीम में लगभग तीन से चार प्लेयर ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या है, थर्टी परसेंट से नीचे है। तो आपको करना क्या है भाई, आपको क्या करना है, ये जो बाईस प्लेयर हैं आपके पास, ठीक है, ये जो बाईस प्लेयर हैं, ये जो बाईस प्लेयर हैं आपके पास, उनको आपको तीन भाग में क्या करना है, डिवाइड कर लेना है अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन परसेंटेज, ठीक है। तीन पार्ट में, यहां पे क्या है, सत्तर परसेंट से ऊपर वाले प्लेयर होने चाहिए, यहां पे सत्तर परसेंट से नीचे और तीस परसेंट से ऊपर वाले प्लेयर होने चाहिए, और यहां पे क्या है, तीस परसेंट से नीचे वाले प्लेयर होने चाहिए, ठीक है। अब इस इसमें से आपने क्या कर लिया, आपके पास सारे बाईस प्लेयर जो है इन तीन पार्ट में डिवाइड हो गए। यहां से आपके एक बार लिस्ट मिलेगी, कुछ लिस्ट होगी, ठीक है, प्लेयर्स की, ठीक है, यहां भी कुछ लिस्ट होगी प्लेयर्स की। डोंट वरी, इसका ये जो एनालिसिस वाला पार्ट है ना, ये कल सुबह मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है, विथ जो है इसके साथ।
ठीक, सिलेक्शन परसेंटेज के साथ, ठीक है। बट आपको एक रफ आइडिया दे देता हूं, यहां पे भी वन टू थ्री फोर ऐसे करके आएगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, यहां से चार प्लेयर ले लेना है, यहां से भी आपको चार प्लेयर ले लेना है और यहां से क्या करना है, तीन प्लेयर लेना है। और वो कौन से प्लेयर होंगे उसके लिए मैंने आपको सारा स्टैट्स दे रखा है, सारा ज्ञान यहाँ पे जो है इस वीडियो में दिया हूं कि किस कौन सा प्लेयर है जिसका हेड टू हेड अच्छा है, कौन सा प्लेयर है जिसका वेन्यू पे फॉर्म अच्छा है, ये सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं हम, है ना, सब कुछ डिस्कस कर, कर चुके हैं। या फिर एक और कॉम्बिनेशन है, या फिर यहां से अगर आप चार प्लेयर ले रहे हैं, यहां से आप तीन प्लेयर ले रहे हैं, तो यहां से आपको क्या करना है, चार प्लेयर लेके चलना है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको मैंने बता दिया इस वीडियो में। पार्ट वन है इसका, पार्ट टू कल सुबह आएगा दस बजे, तो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। बने रहिएगा मेरे चैनल पे, और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं पर डे लेके आता रहता हूं। और अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए तो भैया जाके ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपका जो है बहुत ज्यादा फायदा हो, ठीक है। <clears throat> आप हमसे जुड़े रहें तो डायरेक्टली आपका फायदा हो, ठीक है। जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। इसी वीडियो के नीचे मोर का ऑप्शन होगा, मोर के ऑप्शन में आपको लिंक दिख जाएगा, लिंक पे क्लिक करेंगे ज्वाइन का ऑप्शन आ जाएगा, जाके सिंपली जाके ज्वाइन हो जाना है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, जय हिंद।